Tata Motors, जो लोग रिस्क में इसके एक चीज को विश्वास करते हैं उन लोग के लिए अभी स्टॉक बन गया है, और जो लोग रिस्क में सिर्फ रिस्क को देखते हैं उन लोग ये वीडियो को पूरा देखें। सबसे पहले अगर आप देखेंगे ये टाटा मोटर का स्टॉक प्राइस इस जुलाई महीना में अगर आप माने तो इसका जो बैड न्यूज आया शुरू हो गया था पांचवीं जुलाई से और अब तक उसका बैड न्यूज आना जारी है। इस पांचवीं जुलाई से अट्ठाईस जुलाई के अंदर में जो जो बैड न्यूज आया है और वो बैड न्यूज का हिसाब से अगर देखें तो स्टॉक प्राइस का जो रेंज बना है उन सब बैड न्यूज में कितना सा रेंज बना है वो मैं आपके साथ अभी शेयर करने वाला है। अगर पहला बैड न्यूज आप देखेंगे जो चिप शॉर्टेज का ऊपर में आया था वो बैड न्यूज का चलते स्टॉक प्राइस तीन सौ साठ रुपया से लेके एकदम सीधा आ गया था तीन सौ पांच रुपये का आसपास पे। मतलब यहाँ पे आपको एक बैड न्यूज का हिसाब से पचपन रुपीस आपको नुकसान किया था। ये था पहला रेंज, पहला बैड न्यूज का। सेकंड बैड न्यूज आया था बाईस जुलाई, और बाईस जुलाई जो बैड न्यूज आया था वो बैड न्यूज के हिसाब से अगर आप देखेंगे तो आपको देखने को मिलेगा कि राकेश झुनझुनवाला जी ने जो 50 लाख का आसपास पे स्टॉक सेल्स किया था इस टाटा मोटर का ऊपर, वो बैड न्यूज के हिसाब से अगर आप स्टॉक को देखेंगे तो सीधा सीधा 315 से लेके एकदम नीचे की तरफ दो सौ छियानबे तक आ गया था। मतलब यहाँ पे आपको उन्नीस रुपीस का आसपास में नुकसान देखने को मिलेगा। थर्ड बैड न्यूज जो आया था इसका रिजल्ट, वो रिजल्ट उतना इंकरेजिंग नहीं था, जिसका वजह से स्टॉक प्राइस एकदम दो सौ छियानबे से लेके एकदम नीचे की तरफ दो सौ नब्बे तक आ गया था। इसमें आपको नुकसान देखने को मिला छह रुपए का आसपास में। और लास्ट जो बैड न्यूज जो अब तक आज आया है वो है मतलब ब्रोकरेज हाउस द्वारा उसका एस्टिमेट कट, जिसके हिसाब से स्टॉक प्राइस एकदम नीचे की तरफ दो सौ नब्बे से लेके और नीचे की तरफ दो सौ तिरासी रुपीस तक आ गया था। और जो नुकसान किया था यहाँ पे सात रुपए का आसपास में, और ये सात रुपए का आसपास में सिर्फ के सिर्फ ब्रोकरेज हाउस द्वारा नुकसान नहीं है, उसका साथ निफ्टी भी थोड़ा बहुत इसका जिम्मेदार है। लेकिन फिर भी निफ्टी संभाल लिया है, लेकिन स्टॉक खुद को संभाल नहीं पाया और क्लोजिंग दिया है दो सौ चौरासी रुपया पैंतालीस पैसा में। अब आते हैं कि एक एक बैड न्यूज का वैलिडिटी कितना है। सबसे पहला बैड न्यूज का अगर आप देखेंगे जो चिप शॉर्टेज का जो एनालिसिस लोग मानते हैं, ये बैड न्यूज अगले दो क्वार्टर तक आपको देखने को मिल सकता है। मतलब दिसंबर तक आपको शायद ये बैड न्यूज जो है, पहला जो बैड न्यूज आया था चिप शॉर्टेज का, वो आपको देखने को मिलता है। मतलब इस बैड न्यूज का वैलिडिटी छह महीना तक आप मान के चल सकते हैं। सेकंड बैड न्यूज जो था, था राकेश झुनझुनवाला जी का, वो खत्म हो गया है, वो शॉर्ट टाइम के लिए था, सिर्फ के सिर्फ प्राइस जो है उसको डिस्ट्रॉय किया। थर्ड बैड न्यूज जो था इसका क्वार्टरली रिजल्ट वो भी डिस्ट्रॉय हो गया, वो भी सिर्फ सॉरी छह रुपया उसको प्राइस को डिस्ट्रॉय किया, बस उतना उसका वैलिडिटी था। अब लास्ट जो बैड न्यूज जो है, जो ब्रोकरेज हाउस द्वारा इसको एस्टिमेट कट, वो भी आप मान सकते हैं थोड़ा बहुत चलने वाला है, लेकिन उसका सेंटिमेंटल अटैक किया है, उतना भी ज्यादा उसका पावर नहीं है उस बैड न्यूज का हिसाब से देखे। से चारों तीनों बैड न्यूज का अगर हम निकाल देते हैं तो एक कंटिन्यू करने वाला है सिर्फ के सिर्फ चिप शॉर्टेज का बैड न्यूज जो अगले छह महीने तक आप देखने वाले हैं।
अब आते एक जो बैड न्यूज आया है इसको काउंटर करने के लिए, मतलब ये जो छह महीना का जो बैड न्यूज चलने वाला है इसको काउंटर करने के लिए ऐसा कौन सा गुड न्यूज आने वाला है जिसको ये जो बैड न्यूज को काउंटर कर सकता है, और कंपनी का स्टेप क्या लिया है वो भी आप देखिए। अब ये छह महीने से जो बैड न्यूज चलने वाला है चिप शॉर्टेज का, उसके लिए कंपनी ने जो पहला स्टेप लिया है, ये बोल सकते हैं कि गुड न्यूज भी हो सकता है, ये वो है नेक्स्ट वीक से आ सकता है। पहला गुड न्यूज जो है हो सकता है, या पहला स्टेप बोल सकते हैं, वो है Tata motor plans to hike passenger vehicle price. ये पहला स्टेप बोल सकते हैं और एक काउंटर कर सकता है वो छह महीना का चलने वाला जो बैड न्यूज है, ये पहला पॉइंट। सेकेंड पॉइंट अगर माने इसको काउंटर करने के लिए बैड न्यूज को, वो सेकेंड पॉइंट होगा इसका ऑटो सेल्स का नंबर मंथली जो आप सामने देखने वाले हैं। पहला जो नंबर आने वाला है जो अगस्त एक तारीख को आएगा जुलाई महीना का, वो नंबर शायद आपको अच्छा देखने को मिले क्योंकि अभी का जो सिचुएशन है लॉकडाउन उतना भी देश में अभी है नहीं, तो वही सबसे देखे तो पैसेंजर व्हीकल का या कमर्शियल का जो भी बोलिए नंबर बोलिए, जो ऑटो सेल्स का नंबर है वो आपको अच्छा आ सकता है। तो छह महीने का अगर देखें तो आपको पांच तो ऐसा ऑटो सेल्स नंबर आपको देखने को मिलेगा इस दौरान, क्योंकि इसका ऑटो सेल्स का नंबर अच्छा आएगा इसी हिसाब से मैं उसको गुड न्यूज के हिसाब से मानता हूं। लेकिन एक बोल सकते हैं कि शेड्यूल गुड न्यूज है, जैसे कि बैड न्यूज जो था जो चिप शॉर्टेज का वो कोई वो नॉर्मल न्यूज था, लेकिन अनशेड्यूल जो न्यूज बैड न्यूज आ गया था वो राकेश झुनझुनवाला का जो स्टेक सेल, ठीक उसी तरह से यहाँ पे भी ये शेड्यूल गुड न्यूज है, लेकिन उसके लिए चाहिए एक अनशेड्यूल गुड न्यूज जो इस स्टॉक प्राइस को और ऊपर की तरफ सपोर्ट है। आगे शायद आपको अच्छा रैली देखने को ना मिले, लेकिन स्टॉक प्राइस को एक एरिया में खड़ा कर सकता है, ये होना बहुत जरूरी है। अभी हमको रैली की जरूरत नहीं है, अभी हमको चाहिए सिर्फ के सिर्फ स्टॉक प्राइस को खड़ा करना, एक प्राइस में लेकर आके उसको कंसोलिडेट करना, ये हमको चाहिए, जिसके लिए चाहिए एक अनशेड्यूल्ड गुड न्यूज जो शायद आपको छह महीने का अंदर आपको देखने को मिल सकता है। ये हो गया मेरा गुड न्यूज के हिसाब से मेरा स्टडी। अब आते हैं जब मैं वीडियो स्टार्ट करने से पहले ही आपके साथ शुरू किया था कि जो लोग रिस्क में इसके विश्वास करते हैं उन लोग के लिए कौन सा एरिया है, और जो लोग रिस्क में सिर्फ रिस्क को देखते हैं उन लोग के लिए कौन सा एरिया है। मतलब जो लोग रिस्क में सिर्फ रिस्क देखते हैं उन लोग अगर माने तो 280 से लेके ऊपर की तरफ 305 ये जो रेंज है वो ये रेंज में कहीं पे भी खरीद सकते हो, तो कोई फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि वो लोग विश्वास ही करते हैं रिस्क में रिस्क है। इसलिए मैं कह रहा हूं कि ये जो तीन, ये जो पच्चीस रुपया जो आप देख पा रहे, ये पच्चीस रुपया आप बोल सकते हैं कि वो इलाका है जो इलाका में बियर लोग रहते हैं, और बियर लोग जो इलाका में रहते हैं वो इलाका में आप हमेशा एक अनसर्टेनिटी का हिसाब से देख पाते हैं स्टॉक प्राइस को। लेकिन जो लोग रिस्क में सिर्फ रिस्क को देखते हैं, मैं उन लोग के लिए अब कहना चाहता हूं कि यहाँ पे आपको दो लेवल मिलता है जहां पे आपको स्टॉक को बाई करना चाहिए। बुल का इलाका शुरू होता है ऊपर से, अगर माने अगर स्टॉक प्राइस 305 रुपीस को अगर क्रॉस कर जाते हैं, क्योंकि मैं आपको आगे टिकर दिखाया हूं, क्योंकि आगे जो टिकर आने वाला है ऑटो सेल्स का नंबर और पैसेंजर व्हीकल जो गुड न्यूज, तो आपको तीन सौ पाँच रुपीस का ऊपर से एक कंपनी का स्टॉक प्राइस अच्छा खासा रैली दे सकता है। आप खुद देखें जब नीचे की तरफ गिरा, जब 300 का सपोर्ट तो सीधा आके दो सौ चौरासी बस आ गया है, मतलब सत्तर रुपया इसका जब टाइमिंग लगा है कट करने के लिए, तो वही हिसाब से 305 को अगर पार करेंगे तो 320 तक आप इसको आराम से देख पाएंगे। और इसको कहते क्योंकि stock market बहुत सारी रैली देख, देखने को मिलता है और इस रैली को आपको रिलीफ रैली का हिसाब से देखना चाहिए। ये हो गया पहला बुल। सेकंड बुल का अगर देखें तो नीचे की तरफ ढाई सौ रुपीस से लेके ऊपर की तरफ दो सौ पचहत्तर रुपीस, ये जगह जो है, मतलब ये जो पच्चीस रुपीस का जो इलाका है, ये इलाका हो जाएगा बुल का एरिया। तो आपको दो इलाका मिला है बुल का, एक नीचे की तरफ ढाई सौ से दो सौ पचहत्तर और ऊपर की तरफ तीन सौ पाँच का ऊपर से दो तीन सौ बीस का आसपास। ये जो इलाका है बुल का इलाका है। और बीच में जो इलाका आप देख पा रहे हैं तीन सौ पाँच से लेकर दो सौ अस्सी, ये इलाका जो है बियर लोग का इलाका है। तो अब अभी क्लियरली आपको समझ में आ गया है आपको कभी क्या करना चाहिए। तो यही था मेरा क्लियर वीडियो, बुल का इलाका कौन सा है और बियर का इलाका कौन सा है, मैं आपको क्लियर करके दिखाऊं। पसंद आया वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिए, लाइक करना बिल्कुल मत भूलिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक टाटा बाय।